Hello everyone, good evening to all of you. तो आज की क्लास में हम डिस्कस करेंगे financial management के MCQ questions for ESIC deputy director exam. Myself Harneet Singh, और अगर आप तैयारी करना चाहते हैं इस ESIC deputy director exam के लिए और अपनी एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं तो जल्दी से जाइए anujjindal.in पे, Anuj Jindal पे जाके बाय कोर्स पे क्लिक करिए, बाय कोर्सेज में ESIC पे क्लिक करिए और ESIC के एग्जाम में जाके इनरोल नाउ पे क्लिक कर लीजिए, ताकि आपकी तैयारी जल्दी से और बहुत ही अच्छी तरीके से हो सकी है। तो चलो चलते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर। तो टोटल हम 10 क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे आज की क्लास में। तो पहला क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन है time value of money indicates which of the following. तो टाइम्स वैल्यू ऑफ मनी का मतलब क्या होता है? क्या क्वेश्चन है? टाइम्स वैल्यू ऑफ मनी का मतलब क्या होता है? तो ऑप्शंस क्या दे रखे हैं? A unit of money obtained today is worth more than a unit of money obtained in future. A unit of money obtained today is worth less than a unit of money obtained in future. There is no difference in the value of money obtained today and tomorrow and none of the above. तो देखो टाइम वैल्यू ऑफ मनी होता क्या है। मान लीजिए आज मेरे पास 100 रुपए हैं टुडे, और यही 100 रुपए मेरे पास let's suppose आज के बाद 10 साल बाद हैं, 10 साल बाद हैं। क्या इन दो सौ रुपए की वैल्यू सेम होगी? आज के 100 रुपए और 10 साल बाद 100 रुपए की वैल्यू सेम होगी? भैया बिल्कुल नहीं होगी। जो 10 साल बाद 100 रुपए होंगे उसकी वैल्यू रिड्यूस हो चुकी होगी। वैल्यू रिड्यूस हो, रिड्यूस हो गई होगी, उसका मतलब क्या है? मान लीजिए अगर आज के टाइम पे आप 100 रुपए में 20 गोलगप्पे खरीद पा रहे हैं, 20 गोलगप्पे खरीद पा रहे हैं, क्या 10 साल बाद भी क्या आप 20 गोलगप्पे खरीद पाएंगे 100 रुपए से? शायद नहीं। हम क्या कर पाएंगे? कम गोलगप्पे खरीद पाएंगे, माइट भी 10 या फिर 5 ही खरीद पाए। तो ये क्या होता है कि हमारे मनी की वैल्यू रिड्यूस होती रहती है। जैसे अगर हम अपने पेरेंट्स की बात सुने तो वो क्या कहते होते थे भाई कि 1 रुपए के गोलगप्पे खा लेते थे 4-4, और आज क्या होता है 10 रुपए के भी 4 नहीं आते कई जगह पे। तो, तो टाइम ऑफ वैल्यू मनी क्या है कि जो आज की प्रेजेंट वैल्यू है पैसे की वो ज्यादा है कहां से? फ्यूचर वाले से। तो फ्यूचर में जो 100 रुपए होंगे, फ्यूचर में जो 100 रुपीज होंगे उसकी वैल्यू ऑब्वियस है कम होगी जो वैल्यू आज की है। मतलब जो 100 रुपए में सामान हम आज खरीद सकते हैं वो सेम सामान हम फ्यूचर में नहीं खरीद सकते। ये होता है हमारा टाइम वैल्यू ऑफ मनी का कंसेप्ट। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कि a unit of money obtained today is worth more than the unit of money obtained in future. मतलब आज जो पैसे की वैल्यू है वो ज्यादा है किससे? फ्यूचर में सेम पैसे की वैल्यू से।
देखा है ना भाई, दस साल बाद जो हम सामान खरीदते थे जब महंगा हो जाता तो हम सेम वैल्यू पे नहीं रख पाते। फ्यूचर में मैं सौ रुपए में सेम मटेरियल नहीं खरीद पाऊंगा। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा option number A, a unit of money obtained today is worth more than a unit of money obtained in future. ठीक है, चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? In calculation of internal rate of return, internal rate of return मतलब IRR, an assumption states that the received cash flow from the project must be not to be not be reinvested, be invested, reinvested, be earned और not be earned. देखो इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न में हम निकालते क्या हैं कि अगर हम किसी प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमें कितना इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न मिलेगा उसमें, यही रेट ऑफ रिटर्न का परसेंटेज निकालते हैं हम। अब जब हम इंटरनल रेट ऑफ रिटर्न निकाल रहे होते हैं तो हमारी एजम्पशन क्या होती है कि जितना हमें इनफ्लो आ रहा है कैश का, जितना हमें इनफ्लो आ रहा है कैश का, वो अमाउंट हमारी सेम अमाउंट री इन्वेस्ट हो जाएगी किस रेट पे? आईआरआर के रेट पे। यही हमारी एजम्पशन होती है आईआरआर कैलकुलेट करते वक्त। मान लीजिए अगर आज हमने फर्स्ट ईयर में इनफ्लो आया टेन थाउजेंड रुपीज, तो हमारी एजम्पशन क्या होती है कि इन टेन थाउजेंड रुपीज को कंपनी दोबारा री इन्वेस्ट करेगी आईआरआर वाले रेट पे, यही एजम्पशन होती है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, कि जो हमारी आईआरआर की या इनफ्लो की अमाउंट है वो हमारी क्या होगी, री इन्वेस्ट होगी। ठीक है, so the correct option is option number B, reinvested. चले नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है question number three. According to the concept of financial signalling, management behaviour result in the new debt issue being regarded as news dash news by the investor. देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, जब कंपनी नया डेट इशू करती है, मतलब नए डिबेंचर्स या फिर लोन लेती है, नया डेट इशू करती है, तब इन्वेस्टर जो होता है वो उसे कैसे लेता है? एक अच्छी न्यूज लेता है, बेकार न्यूज लेता है, या फिर उसको कोई फर्क नहीं पड़ता। क्वेश्चन समझ आया कि मैनेजमेंट ने डिसीजन लिया कि हम डेट इशू करेंगे, लेट्स सपोज डिबेंचर्स इशू करेंगे, तो उसको जो इन्वेस्टर होता है कंपनी का वो कैसे कंक्लूड करता है कि अच्छी खबर है, बेकार खबर है या नॉर्मल खबर है, कोई फर्क नहीं पड़ता उससे में। और हमें किसके अकॉर्डिंग बताना है, जो हमारा सिग्नलिंग, फाइनेंशियल सिग्नलिंग है, जो थ्योरी है, उसके अकॉर्डिंग बताना है। ठीक है, देखो अगर एक नॉर्मल पर्सन से पूछा जाए तो कंपनी उधार ले रही है, ऐसा ही वो एज्यूम करेगा, कंपनी लोन ले रही है, यही लेगा कि बेकार बात है। देखो आप नॉर्मल पर्सन से पूछे तो वो क्या कहता है कि लोन लेना एक बेकार बात है, लोन ले रहे हैं मतलब उसके पास पैसा नहीं है। लेकिन फाइनेंशियल सिग्नल सिग्नलिंग थ्योरी में हमने क्या पढ़ा था कि कंपनी लोन ले रही है या फिर डेट इशू कर रही है, इसका मतलब क्या कंपनी के मैनेजर्स के पास एक एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन होती है, एसिमेट्रिक इंफॉर्मेशन होती है। अब कंपनी के मैनेजर्स डेट इशू कर रहे हैं मतलब उनको कोई नई अपॉर्चुनिटी दिख रही है। जब कोई न्यू अपॉर्चुनिटी दिखती है कहीं इन्वेस्ट करने के लिए तो उनको पैसे चाहिए। पैसे लाने के लिए, कैश लाने के लिए उनके पास दो ऑप्शन है, या तो वो इक्विटी इशू कर दें या डेट इशू कर दें। मान लीजिए कंपनी के मैनेजर्स के पास एक नई अपॉर्चुनिटी दिख रही है, उनके पास दो ऑप्शन है, या तो इक्विटी इशू कर दें या फिर डेट इशू कर दें। अगर वो इक्विटी इशू करते हैं तो फ्यूचर में जो न्यू अपॉर्चुनिटीज है उससे जो गेन होगा वो पुराने और नए वाले शेयर होल्डर्स में बटेगा। और अगर वो डेट इशू करते हैं जो मैक्सिमम गेन होगा वो किसमें बटेगा, पुराने वाले शेयर होल्डर्स में बटेगा। तो जो इन्वेस्टर्स हैं इसको कैसे लेते हैं, एक गुड न्यूज की तरह लेते हैं। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, option number A, good news. क्यों? कि अगर कंपनी डेट इशू कर रही है मतलब मैनेजर्स को दिख रहा है कि उनके पास एक न्यू अपॉर्चुनिटी है जिसके थ्रू वो गेन कर सकते हैं, मतलब इस मनी को इन्वेस्ट करके वो हायर रिटर्न्स कमा सकते हैं। और at end of the day जब कंपनी हायर रिटर्न्स कमाएगी तो उसका बेनिफिट क्या होगा, बेनिफिट किसको होगा, इन्वेस्टर्स को ही होगा। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो गया हमारा, option number A. Next question में चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, the cash operating cycle is equal to which of the following. तो पहली बात, कैश ऑपरेटिंग साइकिल का मतलब क्या होता है? कैश ऑपरेटिंग साइकिल का मतलब होता है, अगर बेसिक टर्म्स में बात करें कि कैश कितना फ्लो कर रहा है। देखो, जब कोई कंपनी वो करती है तो सबसे पहले वो रॉ मटेरियल खरीदने के लिए कैश पे करती है, उसके बाद रॉ मटेरियल आ जाता है, रॉ मटेरियल को वो फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करती है, फिनिश गुड्स को मार्केट में बेचती है, और लेट सपोज वो क्रेडिट में बेच रही है, क्रेडिट में बेच रही है मतलब वो अपने डेटर्स क्रिएट कर रही है, रिसीवेबल्स क्रिएट कर रही है, और जब रिसीवेबल से पैसा आएगा तो वो हमारे पास कैश फिर से आ गया। कैश फ्लो कैसे हुआ? कैश था कंपनी के पास, कैश से कंपनी ने रॉ मटेरियल खरीदा, रॉ मटेरियल से फिनिश गुड में कन्वर्ट किया, finish goods let suppose credit में बेचे तो उनके पास कंपनी के पास अकाउंट्स रिसीवेबल्स आएंगे, अकाउंट्स रिसीवेबल जब पेमेंट हो जाएगी उनकी तो हम कंपनी के पास दोबारा कैश आ जाएगा। यही होती है कैश ऑपरेटिंग साइकिल। अब इसमें कैश को दोबारा कंपनी के पास आने में कितना टाइम लग रहा है? लेट सपोज यहाँ पे कंपनी ने रॉ मटेरियल खरीदा और रॉ मटेरियल को फिनिश, रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स कन्वर्ट करने में कंपनी ने 15 डेज लिए, और जब बेच दिया इसे, बेचने के बाद जो हमारा पेमेंट हुई रिसीवेबल्स के बाद, मतलब ये टोटल हमारा प्रोसेस लगने में 15 डेज लगे, और जब बेचने के बाद पेमेंट करी डेटर ने, उसने लेट सपोज 20 डेज ले लिए, तो कंपनी इसके बाद दोबारा कैश बनने में कितना दिन लग गए, 35 डेज।
मतलब हमने क्या ऐड किया, एक तो रिसीवेबल्स डेज ऐड करे और इन्वेंट्री होल्डिंग पीरियड ऐड किया, जो इन्वेंट्री थी होल्डिंग पीरियड उन्हें ऐड किया। इन दोनों से हमने क्या निकाल लिया कि कंपनी के पास कैश कितनी देर में आ जाता है। और अगर इसके आगे सपोज करो कि मान लो कंपनी ने यहाँ पे कैश की बजाय क्रेडिट पे रॉ मटेरियल लिया होता, कंपनी ने क्रेडिट पे रॉ मटेरियल लिया होता, क्रेडिट पे रॉ मटेरियल लिया होता मतलब कंपनी ने कैश पे नहीं किया, और लेट सपोज सिर्फ पांच दिन बाद जाके कंपनी ने पे किया, पांच दिन बाद जाके कंपनी ने पे किया था, तो अब क्या हो जाएगा, देखो कंपनी के पास से कैश तो यहां पे गया और वापसी कितने दिनों बाद आया, इस डेट को आया, तो टोटल डेज कितने लगे होंगे, क्या हो जाएगा, फाइव डेज हटा दो, टेन प्लस ट्वेंटी, थर्टी डेज। मतलब ऑपरेटिंग कैश साइकिल में हम नोट क्या कर रहे हैं कि कंपनी के कैश को कैश कन्वर्ट करने में कितना टाइम लग रहा है। तो उसमें हमने क्या किया, सबसे पहले तो अपना इन्वेंट्री होल्डिंग पीरियड को ऐड किया, इन्वेंट्री होल्डिंग पीरियड को ऐड किया। इन्वेंट्री होल्डिंग पीरियड में हमने क्या चीज ऐड करी कि कितने दिन में हमारा जो डेटर है या अकाउंट्स रिसीवेबल है वो पेमेंट कर रहे हैं, यही ऐड करी हमने। फिर उसके बाद सब्ट्रैक्ट क्या किया, जो पेबल डेज हैं। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, option number A, receivable days plus inventory holding period minus payable days. दोबारा देखो अगर समझ नहीं आया, देखो दोबारा समझ लेते हैं। मान लीजिए सबसे पहले कंपनी करेगी क्या, पूरे एक्सप्लेन करता हूं। लेट सपोज कंपनी ने क्रेडिट में सामान खरीदा, क्रेडिट में जब सामान खरीदा उसके बाद रॉ मटेरियल आया, रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स और फिनिश गुड्स के बाद उसे बेचने में उसको लेट सपोज ट्वेंटी डेज लगते हैं, और जब फिनिश गुड्स को वो बेच देते हैं उसके बाद रिसीवेबल्स आ जाते हैं, रिसीवेबल्स पेमेंट होने में कितने दिन लगते हैं, लेट सपोज टेन डेज। तो टोटल इन कैश को कैश कन्वर्ट होने में कितना दिन लग रहे हैं, तीस दिन। भाई मान लीजिए कंपनी ने क्या होगा, देखो ये तो तब हो गया अगर कैश पे खरीदा हुआ था, अगर कैश पे नहीं खरीदा हुआ था, कंपनी ने सिर्फ पांच दिन बाद जाके पेमेंट करी अपने रिसीवेबल्स की, तो टोटल के दिन कितने हो गए, पंद्रह दिन यहाँ के हो गए और दस दिन यहाँ के हो गए। मतलब उसमें हम क्या करते हैं, पेबल्स डेज माइनस कर देते हैं। तो कैश ऑपरेटिंग साइकिल का जो हमारा आंसर निकलता है वो कैसे निकलता है, receivable days plus inventory holding period minus payable days. मतलब कितना टाइम लग रहा है कंपनी को कैश टू कैश कन्वर्ट होने में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number A, receivable days plus inventory holding period minus payable days. Next question है हमारा question number fifth. Question number fifth क्या कह रहा है, the expected rate of return on a bond if bought at a current market price and held to maturity is known as. ये तो बिल्कुल ही हमारा डायरेक्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कह रहा है, जब आज हम मार्केट से बॉन्ड खरीदते हैं और उसे मैच्योरिटी तक रखते हैं, मैच्योरिटी का डेट मतलब जब कंपनी पैसा वापसी करती है, मतलब सेकेंडरी मार्केट में बेचने की बजाय हमने कंपनी से ही पूरा पैसा वापसी लिया, उसको मैच्योरिटी तक रखते हैं, तो उस पीरियड में जो रिटर्न कमाया जाता है उस रिटर्न को क्या कहते हैं, उस रिटर्न को कहते हैं हम यील्ड टू मैच्योरिटी।
ठीक है, उस एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न को हम क्या कहते हैं, यील्ड टू मैच्योरिटी। हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number A, yield to maturity. और यील्ड टू मैच्योरिटी हम निकालते कैसे हैं, under root of N current मतलब फेस वैल्यू अपॉन में current price, current price minus one. ये हमारा यील्ड टू मैच्योरिटी निकालने का फॉर्मूला हो गया कि भाई एन का मतलब क्या है कि जितने पीरियड के लिए हमने रखा था, और करंट प्राइस जिस पे हमने खरीदा था, फेस वैल्यू जितनी कंपनी हमें रिटर्न करेगी, जो मैच्योरिटी पे अमाउंट मिलेगी हमें। ठीक है, चलें आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, match the following option. तो हमारे पास दो आइटम्स दे रखी हैं, दो लिस्ट दे रखी हैं, हमें मैच करना है उनके फीचर्स के थ्रू। पहला है कैपिटल बजटिंग। कैपिटल बजटिंग होता क्या है? कैपिटल बजटिंग होता है कि जो हम लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट डिसीजंस लेते हैं, जो हम एनपीवी, आईआरआर वो सारी चीजें निकालते थे कि क्या हमें इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, तो उधर हम क्या कर रहे हैं, क्या वो लिक्विडिटी प्लानिंग है, क्या वो लिक्विडिटी रेशियो, क्या इन्वेंट्री कंट्रोल है या इशू एक्सपेंस है। तो भैया कैपिटल बजटिंग हो गया हमारा प्लानिंग का वे कि हाँ हमें इन्वेस्ट करना चाहिए नहीं करना चाहिए। तो करेक्ट ये क्या हो जाएगा कैपिटल बजटिंग हमारा ऑप्शन नंबर मतलब ए हमारा हमारा किससे मैच हो रहा है, वन से ही। अगर हम डायरेक्टली देखें तो सीधा सीधा सी पे क्लिक कर सकते हैं, टिक करके आगे बढ़ सकते हैं हम, क्योंकि ए हमारा और कहीं पे भी नहीं है, है ना। लेकिन हम हमारे पास एक्सेस टाइम होगा तो हम क्या देखेंगे, अगले भी देख लेंगे कि क्या बाकी ऑप्शन सही है या नहीं। Cash position ratio, cash position ratio क्या होता है कि कंपनी की जो कैश रेशियो है वो क्या है, और वो एक हमारी लिक्विडिटी रेशियो होती है। कैसे निकालते हैं हम कैश पोजीशन रेशियो? जो हमारे फाइनेंशियल एसेट्स होते हैं या कैश एंड कैश इक्विवेलेंट्स होते हैं, उन्हें डिवाइड करते हैं करंट लाइबिलिटी से। वही होती है कि मतलब कंपनी के पास कितना कैश पड़ा है, वो होती है हमारी कैश पोजीशन रेशियो। तो मतलब बी का क्या हो गया सेकंड, मतलब ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। अगर थर्ड का देख लें, ईओक्यू, ईओक्यू क्या होता है, economic order quantity. Economic order quantity का मतलब कि हमें कितनी क्वांटिटी का स्टॉक रखना चाहिए, ऑर्डर करना चाहिए जिससे हमारी कॉस्ट सबसे कम लगे। तो वो एक इन्वेंट्री कंट्रोल मैनेजमेंट का पार्ट है ईओक्यू निकालना। तो ऑप्शन नंबर सी क्या है हमारा, थर्ड के साथ मैच हो रहा है, तो ये भी ठीक है। कॉस्ट ऑफ कैपिटल क्या है, एक इशू एक्सपेंस है, तो ये भी ठीक है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, वन टू थ्री फोर, मतलब सारे सेम ही दे रखे हैं डायरेक्टली, मतलब आमने सामने ही दे रखे हैं। और ये जरूरी नहीं है कि हर बार आमने सामने दे रखे हो, हमें मैच दी फॉलोइंग करना था। इस केस में क्या हुआ है कि वो आमने सामने दे रखे हैं। ठीक है, चलें आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number seven, if the intrinsic value of a stock is greater than its market value, which of the following is a reasonable conclusion? Intrinsic value क्या होती है किसी कम शेयर की? इंट्रिंसिक वैल्यू बोला जाता है फेयर वैल्यू। फेयर वैल्यू का मतलब क्या है कि असली में उस कम शेयर के क्या प्राइस होने चाहिए जब हम कैलकुलेशन करके निकालते हैं। और मार्केट वैल्यू क्या होती है कि किस वैल्यू पे, किस प्राइस पे वो ट्रेड कर रहा है स्टॉक एक्सचेंज पे।
यही होता है इंट्रिंसिक वैल्यू क्या होती है, फेयर वैल्यू की। भाई अगर हमने कैलकुलेशंस करी और फेयर वैल्यू निकाली कंपनी के, तो वो क्या है, ग्रेटर है हमारी मार्केट वैल्यू से। मतलब कंपनी की जो वैल्यू है उसकी स्टॉक की ज्यादा होनी चाहिए थी, लेकिन मार्केट वैल्यू कम चल रही है। अब दो चीजें होती हैं, या तो कोई स्टॉक अंडर वैल्यू होता है या ओवर वैल्यू होता है, इक्वल वैल्यू होता है, मतलब कोई वो नहीं है। अंडर वैल्यू का मतलब क्या, देखो रियलिटी में क्या है, उसकी फेयर वैल्यू ज्यादा है। किसी चीज की फेयर वैल्यू ज्यादा है मतलब उसकी इ-, इ-, अ, क्या कहते हैं हम, अहमत ज्यादा है, उसकी वैल्यू जो है 200 रुपये है, लेकिन मार्केट में वो लेट सपोज 150 में ट्रेड हो रहा है, मतलब अभी लोग उसे इतना वैल्यू नहीं दे रहे हैं। तो ये क्या है, जो हमारी इंट्रिंसिक वैल्यू ज्यादा है मार्केट वैल्यू से, तो इसका मतलब क्या हो गया, जो स्टॉक है हमारा स्टॉक एक्सचेंज में अंडर वैल्यू है, उसकी जो अमाउंट होनी चाहिए या ट्रेडिंग वैल्यू होनी चाहिए वो ज्यादा होनी चाहिए, लेकिन अभी कम रुपीस में ट्रेड कर रहा है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, option number C, the market is under under, under valuing the stock. मतलब रियलिटी में उसकी स्टॉक की वैल्यू बहुत ज्यादा है, फेयर वैल्यू जो इंट्रिंसिक वैल्यू आई है वो ज्यादा आई है, और जिस अमाउंट पे वो ट्रेड कर रहा है स्टॉक एक्सचेंज पे वो कम है। ओवर वैल्यू कब होता, वही मान लीजिए अगर हमारा फेयर वैल्यू कम होती और मार्केट प्राइस ज्यादा होता, मतलब मार्केट में वो ट्रेड ज्यादा प्राइस पे कर रहा है लेकिन एक्चुअल वैल्यू जो होनी चाहिए थी उसकी इंट्रिंसिक वैल्यू जो होनी चाहिए थी वो कम थी, तो वो हमारा क्या आ जाता, ओवर वैल्यूइंग का केस आ जाता। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number C, the market is under valuing the stock. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 8, in the area of corporate risk management systematic risk fulfil which one of the following condition. अब जो रिस्क होता है हमारा दो कैटेगरीज में डिवाइड होता है, कौन कौन सी कैटेगरी में, एक होता है सिस्टमेटिक रिस्क, एक होता है अनसिस्टमेटिक रिस्क। सिस्टमेटिक रिस्क क्या होता है, सिस्टमेटिक रिस्क वो रिस्क होता है जो सारी कंपनीज पे, इजीली बात करूं तो सारी कंपनीज पे सेम एप्लीकेबल होता है। जो हमारा मार्केट रिस्क होता है कि भाई मान लो अगर जैसे कोरोना आया था, कोविड आया था हमारा, तो कोविड क्या था, 99.9% कंपनीज को इफेक्ट कर रहा था उसने, मतलब सबके लिए वो सेम था। अगर मान लीजिए कोई गवर्नमेंट पॉलिसी चेंज करती है कंपनीज के लिए इंडिया की, तो वो सारी कंपनीज को सेम लेवल पे इफेक्ट करेगा, वो हमारा होता है सिस्टमेटिक रिस्क। अनसिस्टमेटिक रिस्क क्या होता है, जो कंपनी टू कंपनी वेरी करता है। मान लीजिए ऑयल के प्राइसेस चेंज हो गए, अगर ऑयल के प्राइसेस चेंज हो रहे हैं, क्या वो किसी टेक्सटाइल इंडस्ट्री को इफेक्ट करेगा? माइट भी नहीं करेगा। तो वो क्या कहलाता है हमारा अनसिस्टमेटिक रिस्क, या जो बिजनेस टू बिजनेस वेरी करता है।
ठीक है, अब देखते हैं आगे स्टेटमेंट्स पढ़ते हैं कौन सी सही है कौन सी गलत है। देखो, सिस्टमैटिक रिस्क इज अनअवॉइडेबल। अब ये जो बात कर रहे हैं ये इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहे हैं। क्या कौन सा रिस्क तुम्हें लगता है कि अवॉइडेबल है और अनअवॉइडेबल है? जो सिस्टमैटिक रिस्क होता है वो मार्केट रिस्क होता है। अगर कोविड के टाइम से पहले हमने कोई भी शेयर खरीदा होता तो ऑब्वियस है जब कोविड होगा तो 99.9% चांसेस है कि वो गिरेगा। कोई भी शेयर होता वो गिरे थे, सारे शेयर्स गिरे थे। मतलब अगर हम किसी को भी ले लेते, चाहे ऑटो सेक्टर ले लेते, चाहे कोई और टेक सेक्टर लेते, सारे गिरे थे। मतलब सिस्टमेटिक रिस्क हमारा क्या होता है? अनअवॉइडेबल। अनसिस्टमेटिक रिस्क जो बिजनेस टू बिजनेस वेरी करता है वो क्या होता है? अवॉइडेबल। उसे अवॉइड कैसे कर सकता हूं मैं? डाइवर्सिफिकेशन करके। कैसे कर सकता हूं? डाइवर्सिफिकेशन करके। कैसे? जैसे अभी मैंने बताया अनसिस्टमेटिक रिस्क क्या है कि ऑयल प्राइसेस चेंज होना। क्या पता मेरे स्टॉक में सिर्फ एक ही कंपनी ऑयल प्राइसेस की हो, बाकी कोई और टेक हो, टेक एफएमसीजी और अलग अलग हो। अगर मैं डिफरेंट डिफरेंट सेक्टर्स की इंडस्ट्रीज अपने पोर्टफोलियो में रखूंगा तो उससे होगा क्या, जो हमारा अनसिस्टमेटिक रिस्क है वो रिड्यूस हो जाएगा। क्योंकि वो सा-, जैसे अगर एफएमसीजी में कोई प्रॉब्लम आएगी तो वो ऑयल या फिर टेक इंडस्ट्री को थोड़ा तंग करेगी। तो हमारा जो सिस्टमेटिक रिस्क होता है वो अनअवॉइडेबल होता है। This is a contribution of individual assets to a risk of a market portfolio. तो ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल ठीक है। एक बार बाकी स्टेटमेंट्स भी पढ़ लेते हैं। सिस्टमेटिक रिस्क इज अवॉइडेबल, तो भाई अभी बात करी सिस्टमेटिक रिस्क हमारा अवॉइडेबल नहीं होता। क्यों नहीं होता? जिस मर्जी मार्केट में लगा लेता, अगर पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस होगा या पॉलिटिकल कोई वो, वो निकाला जाएगा कि सारी कंपनीज को फॉलो करना है, तो जो मर्जी कंपनी वो हर एक को इफेक्ट करेगा ही करेगा। ठीक है। The level of systematic risk asset can not be measured by beta coefficient, coefficient गलत है। The expected return and beta relationship is referred as systematic market line, तो ये भी गलत है। सिस्टमेटिक मार्केट लाइन नहीं कहते हम, उसे क्या कहते हैं? Security market line. तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A, systematic risk is unavoidable, this is contribution of an individual asset to a risk of market portfolio. ठीक है, चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, the proposal is accepted if the profitability index is more than 1035। पहली चीज तो प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स होता क्या है? तो प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स क्या होता है? ये हमारी रेशियो होती है, और रेशियो कैसे निकालते हैं हम? Total present value of cash inflow upon में total present value of cash outflow. यही होता है हमारा प्रॉफिटेबिलिटी इंडेक्स, इनफ्लो अपॉन में आउटफ्लो। कब आपको लगता है कि हमें प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करना चाहिए? कि जब हमारा इनफ्लो बड़ा हो आउटफ्लो से। यही रूल बनता है ना भाई, जितना पैसा आ रहा है वो ज्यादा होना चाहिए जितना जा रहा है से। जब इनफ्लो ज्यादा हो हमारा आउटफ्लो से, वही हमारा तभी, तभी हमारा किसी प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करना चाहिए।
अगर इनफ्लो ज्यादा होगा किसी भी आउटफ्लो से, वो कब होगा? जब इनफ्लो की अमाउंट ज्यादा होगी आउटफ्लो से। इनफ्लो की अमाउंट जब ज्यादा होगी आउटफ्लो से तो हमारी जो रेशियो आएगी वो क्या आएगी? ग्रेटर देन 1 आएगी। तो आंसर क्या हो जाएगा? मोर देन 1। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, देखो जब अगर इनफ्लो की अमाउंट कम होगी हमारी आउटफ्लो से तो जो अमाउंट आएगी वो जीरो से नी-, 1 से नीचे आएगी। लेट्स एग्जांपल लेके देख लो, लेट्स सपोज इनफ्लो हो रहा है 800 का और आउटफ्लो हुआ है 1000 रुपीज का, तो 0.8 आंसर आ गया, मतलब 1 से कम। अगर सेम हुआ है तो कंपनी इंडिफरेंट रहती है, इंडिफरेंट ये रहती है मतलब वो प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट कर भी सकती है, नहीं भी कर सकती। और वहीं अगर ज्यादा हुआ है तो वो एक्सेप्ट करेगी, तो आंसर क्या आ जाएगा? 1.1। तो मतलब 1 से जब रेशियो ज्यादा होगी तो वो हमारा वो माना जाता है कि हाँ हमें प्रपोजल को एक्सेप्ट कर लेना चाहिए। ठीक है, अब कई कईयों के माइंड में ये क्वेश्चन आता है 3 और 5 भी तो सही आंसर है। अब ध्यान से सुनना, इन्होंने क्या पूछा, मोर देन क्या होना चाहिए, तो मोर देन 1 होना चाहिए, मोर देन 3 नहीं होना चाहिए, क्योंकि 2 वाला भी एक्सेप्ट होता है और 1.1 वाला भी एक्सेप्ट होगा, 1.001 वाला भी एक्सेप्ट होगा। तो करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर ए 1। चलिए लास्ट क्वेश्चन पे। अब लास्ट क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस नहीं करूंगा। तो लास्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, project costing 8 lakh and the life of 5 years expected to bring a cash inflow of rupees 2 lakh per annum, what is payback period. तो अब ये क्वेश्चन मैं आपके साथ डिस्कस नहीं करूंगा, आपको क्या करना है, इसका आंसर कमेंट बॉक्स पे मेंशन करना है और बताना है कि पेबैक पीरियड क्या होता है। ठीक है, और कौन सा ऑप्शन राइट है, पेबैक पीरियड क्या होता है, कौन सा ऑप्शन राइट है। ठीक है, ये आपको बताना है। That's all for today. Bye bye, take care, see you soon.